वेलकम बैक तो माई चैनल रीपीर वाले स्टूरेंट का मैंने लास्ट वीडियूम बता दिया थे कि उनको पर्मोट करने में क्या दिक्कत आ रही है और कैसे उनको पर्मोट कर सकते हैं रेगुलर वाले स्टूरेंट के बारे मैं मैं अल्रेडी बात कर चुकी हूं बढ़ जो distance वाल student है उनके मेरे पास काफी message और comment आ रहे हैं कि उनको promote किया जाएगा कि नहीं किया जाएगा अब इस चीज़ पर जो है अभी भी कोई final decision नहीं लिया गया है क्योंकि देखो मैंने आपको बताया था कि जो कुछ courses ऐसे थे जिनके जो 2020 marks की exam हुए थे university में जो first year के हैं जो distance से कर रहे हैं बट कुछ students के मेरे पास comment पर आये थे कि वो exam दे नहीं पाए या फिर किसी-किसी courses में वो exam हुए नि 2020 marks वाले जिनके बेस पर जो है उनको आगे उनका result दिया जाए जो अभी जो है एक committee बनाए गी थी जो मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया था उस committee को क्या करना था आप सभी students को कैसे promote करना कि इस बेस पर यह सारी report त्यार करके government को देनी थी बटा यहां से पढ़ सकते हो जैसे distance वाले student है तो उनकी एक ही बार प्रिक्षा होती है तो जो first year वाले student है उन्होंने तो अभी कोई भी exam कुछ से courses में जो है उन्होंने एक भी exam नहीं दिया अभी तक university में तो उनका कोई भी base नहीं मिल रहा है कि कि इस base पर उनको promote किया जाए कुछ ना कुछ तो उनका कुछ marks उनका कुछ background कुछ internal assessment है या फिर कोई test लिया हो उसके base पर जो है किस student को हम promote कर सकते हैं तो जो second semester वाले student है उनको तो हम first year का जो उनका result है उनके base पर promote कर सकते हैं बद जो first year वाले हैं उनकी अभी भी यही confusion है कि किस base पर किस अधार पर उनको promote किया जाए और अभी तक फिर यहां से कोई decision नहीं निकल किया तो अभी इस पर बात चल रही है कि आगे क्या होगा अभी जो यह report है यह government को दी गई है आगे क्या decide होता है क्या final decision आएगा उस चीज़ के लिए भी कोई notification नहीं आई है जैसे ही कोई notification आएगी मैं जरूर आपके साथ share करूंगी तो अभ